ओम शांति ओम शांति आज दस सितंबर दोहजार चौबिस दिन मंगलवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधूर महवाक्यों को मीठे बच्चे माया को वश करने का मंत्र है मन मनाभव इसी मंत्र में सब खूबियां समाई हुई है यही मंत्र तुम्हें पवित्र बना देता है प्रश्न आत्मा की सेफ्टी का नंबर बन साधन कौन सा है और कैसे उत्तर याद की यात्रा ही सेफटी का नमबर बन साधन है क्योंकि इस याद से ही तुम्हारे केरेक्टर सुधरते हैं तुम माया पर जीत पा लेते हो याद से पतित करमेंद्रियां शान्त हो जाती है याद से ही बल आता है क्यां तलवार में याद का जोहर चाहिए याद से ही मीठे सतो प्रधान बनेंगे कोई को भी नाराज नहीं करेंगे इसलिए याद की यात्रा में कमजोर नहीं बनना है अपने आप से पूछना है कि हम कहां तक याद में रहते हैं ओम शान्ति मीठे मीठे रुहाने बच्चों को रोज रोज सावधानी जरूर देनी होती है कौन सी सेफटी फरस्ट सेफटी क्या है याद की यात्रा से तुम बहुत बहुत सेफ रहते हो मूल बात ही बच्चों के लिए यह है बाप ने समझाया है तुम बच्चे जितना याद के यात्रा में ततपर रहेंगे उतनी खुशी भी रहेगी और मैनर्स भी टीक होंगे क्योंकि पावन भी बनना है कैरेक्टर्स भी सुधारना है अपनी जाच करनी है मेरा कैरेक्टर किसी को दुख देने जैसा तू नहीं है मुझे कोई दे अभिमान तो नहीं आजाता है यह अच्छी रीती अपनी जाच रखनी है बाप बैठ बच्चों को पढ़ाते हैं तुम बच्चे पढ़ते भी हो तो फिर पढ़ाते भी हो बेहत का बाप सिर्फ पढ़ाते हैं बापी तो सब हैं तेहधारी इसमें सारे दुनिया आजाती है एक बाप ही विदेही है वे तुम बच्चों को कहते हैं कि तुमको भी विदेही बनना है मैं आया हूँ तुमको विदेही बनाने पवित्र बन कर ही वहाँ जाएंगे चीची को तो साथ ले नहीं जाएंगे इ पहले मंत्र ही यह देते हैं, माया को वश करने का यह मंत्र है, पवित्र होने का यह मंत्र है, इस मंत्र में बहुत खूबियां भरी हुई हैं, इनसे ही पवित्र बनना है, मनुश्य से देवता बनना है, जरूर हम ही देवता थे, इसलिए बाप कहते हैं अपनी सेफटी चाहो, मजबूत महावीर बनना चाहो तो यह पुर्शार्थ करो बाप तो शिक्षा देते रहेंगे पर ड्रामा भी कहते रहेंगे ड्रामा अनुसार बिलकुल ठीक ही चल रहा है फिर आगे के लिए भी समझाते रहेंगे याद की यात्रा में कमजोर नहीं बनना है बाहर रहने वाले बांधेली को पिकाएं जितना याद करती हैं उत्ता सामने रहने वाले भी याद नहीं करते हैं क्योंकि उनको तड़फन होती है शिबाबा से मिलने की जो मिल जाते हैं उन्हों का पेट जैसे की भर जाता है जो बहुत याद करते हैं वह उच्पद पा सकते हैं देखा जाता है अच्छे अच्छे बड़े बड़े सेंटर से संभालने वाले मुखे भी याद की यात्रा में कमजूर है याद का जोहर बहुत अच्छा चाहिए ग्यान तलवार में याद का जोहर ना होने के कारण किसी को तीर लगता ही नहीं पूरा मरते नहीं बच्चे कोशिश करते हैं ग्यान का बांड लगाकर बाप का बनाएं वा मर जीवा बनाएं परन्तु मरते नहीं तो जरूर ग्यान तलवार में गड़ बढ़ है बाबा भल जानते हैं ड्रामा बिल्कुल एक्यूरेट चिल रहा है परन्तो आगे के लिए तो समझाते रहेंगे न हर एक अपने दिल से पूछो हम कहां तक याद करते हैं याद से ही बल लाएगा इसलिए का जाता है ग्यान तलवार में जोहर चाहिए ग्यान तो बहुत सहजरीती समझा सकते हैं जितना जितना याद में रहेंगे उतना बड़े मीठे बनते जाएंगे तुम सतो प्रधान थे तो बहुत मीठे थे अब फिर सतो प्रधान बनना है तुम्हारा स्वभाव भी बहुत मीठा चाहिए कभी रंज अर्थात नाराज नह करने की सर्विस बहुत उची है विश्व विद्याले तो भारत में बहुत काय जाते हैं वास्तम में वह है नहीं विश्व विद्याले तो एक ही होता है बाप आकर सबको मुक्ती जीवन मुक्ती देते हैं बाप जानते हैं सारी दुनिया के जो भी मनुष्य मात्र हैं सब खत् बाप को बुलाया भी इसलिए है कि छीची दुनिया का खात्मा और नई दुनिया की स्थापना करो बच्चे भी समझते हैं बरोबर बाप आया हुआ है अभी माया का पॉम्प कितना है फॉल आफ पॉम्पिया का खेल भी दिखाते हैं बड़े-बड़े मकान आदी बना रही है, यह है पॉम्प, सत्युग में इतने मंजिल के मकान बनते नहीं है, यह बनते हैं क्योंकि रहनी के लिए जमीन कम है, विनाश जब होता है तब सब बड़े-बड़े मकान भी गिर पड़ते हैं, आगे इतनी बड़ी-बड़ी जाएंगे, नहीं, जो जहां होगा, चाहे समुद्र पर हो, प्रित्वी पर हो, आकाश में हो, पहाडों पर हो, उड़ रहा हो, सब खत्म हो जाएंगे, यह पुरानी दुनिया है ना, जो भी 84 लाक योनिया हैं, यह सब खत्म हो जानी हैं, वहाँ नई दुनिया में यह और नजीव जन तो आदी होंगे यहां तो धेर के धेर हैं अब तुम बच्चे भी देवता बनते हो तो वहां हर चीज सतो प्रधान होती है यहां भी बड़े आदमी के घर में जाएंगे तो बड़ी सफायादी रहती है तुम तो सबसे जास्ती बड़े देवता बनते हो बड़े आदमी भी नहीं केंगे तुम बहुत उचे देवताएं बनते हो यह कोई नई बात नहीं है पाँच हजार वर्ष पहले भी तुम यह बने थे नंबर वार यह इतना कीचड़ा आदी वहां कुछ भी नहीं होगा बच्चों को बड़ी खुशी होती है हम बहुत उच देवता बनते हैं एक ही बाप हमको पढ़ाने वाला है जो हमको बहुत उच बनाते हैं पढ़ाई में हमेशा नंबर वार पोजिशन वाले होते हैं कोई कम पढ़ते हैं कोई जास्ती पढ़ते हैं जब बच्चे पुर्शात कर रहे हैं बड़े-बड़े सेंटर्स खोल रहे हैं इसलिए कि बड़ों-बड़ों को मालूम पढ़े भारत का प्राचीन राजयोग भी गया हुआ है खास विलायत वालों को जास्ती उत्सुकता होती है राजयोग सीखने की भारत वासी तो तमो प्रधान बुद्धी हैं वे फिर भी तमो बुद्धी हैं इसलिए उनों को शोक रहता है भारत का प्राचीन राजयोग सीखने का भारत का प्राजीन राजयोग नामी ग्रामी है, जिससे ही भारत स्वर्ग बना था, वो थोड़े आते हैं, जो पूरी रीती समझते हैं, स्वर्ग हेवन पास हो गया, सो फिर होगा जरूर, हेवन अथवा पेराडाइस है, सबसे वंडर ओफ वर्ल्ड, स्वर्ग का कितना नाम बाला है, स्वर्ग और नर्क, शिवाले और वैशाले, बच्चो को अब नंबर वार याद है, कि आमको अब शिवाले में जाना है, वह जाने के लिए शिवाबा को याद करना है, वही पंडा है, सब को ले जाने बाला, बक्ती को कहा जाता है रात, ग्यान को कहा जाता है दि मकान में हम पढ़ाए तो बड़े-बड़े लोग आएंगे। एक-एक को बैट समझाना पड़ता है। वास्तर में पढ़ाई वाशिक्षक के लिए एकांत मिस्थान होते हैं। ब्रह्म ज्यानियों के भी आश्रम शेहर से दूर दूर होते हैं और नीचे ही रहते हैं। इतने उपर की मंजिल पर नहीं रहते हैं। अभी तो तमो प्रधान होने से शेहर में अंदर घुस पड़े हैं। वे ताकत खत्म हो गई है। इस समय सबकी बैटरी खाली है। अब बैटरी को कैसे भरना है? ये बाप के सिवाए कोई भी बैटरी चार्ज करना सके। बच्चों को बैटरी चार्ज करने से ही ताकत आती है। उसके लिए मुख्य है याद। उसमें ही माया के विगन पड़ते हैं। कोई तो सरजन के आगे सच बतलाते हैं, कोई छिपा लेते हैं। अंदर में जो खामिया है वे तो बाप को बतलानी पड़े। इस जन्म में जो पाप किये हैं, वे अविनाशी सरजन के आगे वर्नन करना चाहिए। नहीं तो वे दिल अंदर खाता रहेगा। सुनाने के बाद फिर खाएगा नहीं, अंदर रख लेना, यह भी नुकसान का रखे। जो सच्चे सच्चे बच्चे बनते हैं, वे सब बाप को बतला देते हैं। इस जन्म में यह यह पाप किये हैं, दिन प्रती दिन बाप जोर देते रहते हैं, यह तुम्हारा अंतिम जन्म है, तमो प्रधान से पाप तो जरूर होते होंगे ना। बाप कहते हैं मैं बहुत जन्मों के अंत में जो नंबर वन पतित बना हुए उनमें ही परवेश करता हूँ क्योंकि उनको ही फिर नंबर वन में जाना है बहुत मेहनत करने पड़ती है इस जन्म में पाप हुए तो है न कईयों को पता ही नहीं पड़ता है कि हम यह क्या कर रह जैसे मनुष्य बूड़े होते हैं तो करमेंद्रिया आटोमेटिकली शान्त हो जाती हैं इसमें तो छोटेपन में ही सब शान्त हो जाए योगबल में अच्छी तरहें रहे तो इन सब बातों की एंड हो जाए वहां कोई ऐसी गंदी बिमारी की चड़ पट्टियादी कुछ नहीं होता है मनुष्य बड़े साफ शुद्ध रहते हैं वहां है इराम राज्य यहां है रावन राज्य तो अनेक प्रकार की गंद की बिमारी आती हैं सत्यू में यह कुछ होती नहीं बात मत पूछो नाम ही इतना फस क्लास है स्वर्ग नहीं दुनिया बड़ी सफाई रह आज अमर लोग के मालिक बनते हो निश्चे हो जाता है कल मृत्यो लोग में थे अभी संगम यूग पर आने से अमर लोग में जाने के लिए तुम पुर्शार्थ कर रहे हो पढ़ाने वाला भी अब मिला है जो अच्छी रिती पढ़ाते हैं तो पैसा आदी भी अच्छा कम आते हैं बलिहारी पढ़ाई की कहींगे यह भी ऐसे है इस पढ़ाई से तुम बहुत उच्पद पाते हो अभी तुम रोश्नी में हो यह भी सिवाए तुम बच्चों के और कोई को मालूम नहीं है तुम भी फिर घड़ी घड़ी भूल जाते हो पुरानी दुनिया में चले जाना अभी तुम संगम यूगी ब्राह्मनों को मालूम है कि हम कल यूग में नहीं है यह सदे वियाद रखना है हम नए विश्व के मालिक बन रहे हैं पाप हमको पढ़ाते ही है नए दुनिया में जाने के लिए यह है शुद एहंकार वह है अशुद एहंकार तुम करते करते आखरीन पिछाडी में रिजल्ट निकलेगी बाप समझाते हैं इस समय तक सब पुर्शार्थी हैं इम्तिहान जब होता है तो नंबर वार पास हो फिट ट्रांसफर हो जाते हैं तुम्हारी है बेहत की पढ़ाई जिसको सिर्फ तुम ही जानते हो तुम कितना समझ आते हो नए नए आते रहते हैं बेहत के बाप से वर्शा पाने के लिए पल दूर रहते हैं फिर भी सुनते सुनते निश्चे बुद्धी हो जाते हैं ऐसे बाबा के सम्मुख भी जाना चाहिए जिस बापने बच्चों को पढ़ाया है ऐसे बाप से सम्मुख तो जरूर मि जाते हैं बाप कहते हैं दिल में कोई भी बात हो समझ में नहीं आती हो तो भल पूछो बाप तो चुम्बक है ना जिसकी तकदीर में हैं वे अच्छी रिती पकड़ सकते हैं तकदीर में नहीं है तो फिर खलास सुना अनसुना कर देते हैं या कौन बैठ पढ़ते हैं भगव पढ़ाते हैं जिसे 21 जन्मों की बादिशाही मिलती है ऐसे ऐसे समझाते समझाते ले जाते हैं कोई तो पूरा ना समझने के कारण इतनी सर्विस नहीं कर सकते हैं बंधन की जन्जीरों में जकड़े रहते हैं शुरू में तो तुम कैसे अपने को जंजीरों से छुड़ा कर आए जैसे कोई मस्ताने होते हैं यह भी ड्रामा में पाट था जो कशिश हुई ड्रामा में भट्टी बननी थी जीते जी मरे फिर माया की तरफ कोई-कोई चले गए युद तो होती है ना माया देखती है इसने बड़ी हिम्मत दिखाई है अब हम भी ठोक कर देखते हैं कि पक्के हैं वह नहीं बच्चों की कितनी संभाल होती थी सब कुछ सिखलाते थे तुम बच्चे एल्बमादी देखते हो लेकिन सिर्फ चित्र देखने से भी समझ न सके कोई बैट समझाए कि क्या-क्या होता था कैसे भटी में पड़े थे फिर कोई कैसे निकल ले कोई कैसे जैसे रुपे चपते हैं तो कोई-कोई खराब हो पड़ते हैं यह भी इश्वर ये मिशिनरी है इश्वर बैट थर्म की स्थापना करते हैं ये बात किसी को भी पता नहीं है बाप को बुलाते भी हैं पर अंतु जैसे तवाई समझते ही नहीं कहते हैं ये कैसे हो सकता है माया रावन एक्तम ऐसा बना देती है शिब आबा की पूजा भी करते हैं फिर कह देते हैं सर्वयापी शिव बाबा कहते हो फिर सर्व आप भी कैसे होगा पूजा करते हैं लिंक को शिव कहते हैं ऐसे तूड़े ही कहते कि इसमें शिव बैठा है अब पत्थर ठिकर में भगवान को कहना तो क्या सब भगवान ही भगवान है भगवान unlimited तो नहीं होंगे न तो बाप बच्चों को समझाते हैं, कलप पहले भी ऐसे समझाया था, अच्छा, मीठे मीठे, सिगी लदस्य बच्चों प्रती, मात, पिता, बाप, दाड़ा का याद प्यार, और गुड़ मॉर्णिंग, रुछानी बाप की रुछानी बच्चों को नमस्दे, रुछानी नाराज ना हो बाप समान विदेही बनने का पुर्शाथ करना है याद के बल से अपना स्वभाव मीठा और करमेंद्रियां शान्त करनी है सदा इसी नशे में रहना है कि अभी हम संगम यूगी है कल यूगी नहीं बाप हमें नए विश्व का मालिक बनाने के लिए पढ़ा रही है अशुद ख्यालाद स्वाप्त कर देने है वर्दान अकाल तक्त और दिल तक्त पर बैट सदा श्रेश्ट कर्म करने वाले करम यूगी भव अकाल तक्त और दिल तक्त पर बैट सदा श्रेश्ट कर्म करने वाले कर्म योगी भव अब आप दादा के वर्दान को विस्तार में समझेंगे इस समय आप सभी बच्चों को दो तक्त मिलते हैं एक अकाल तक्त दूसरा दिल तक्त लेकिन तक्त पर वही बैठता है जिसका राज्य होता है जब अकाल तक्त नशीन है तो स्वराज अधिकारी है और बाप के दिल तक्त नशीन है तो बाप के वर्से के अधिकारी है जिसमें राज्य भागे सब आ जाता है कर्मियोगी अर्थात दोनों तक्त नशीन ऐसी तक्त नशीन आतमा का हर कर्म श्रेष्ट होता है क्योंकि सब कर्मेंद्रियां लो और आर्डर पर रहती है स्लोगन जो सदा स्वामान की सीट पर सेट रहते हैं वही गुणवान और महान है जो सदा स्वामान की सीट पर सेट रहते हैं वही गुणवान और महान है ओम शंति झाल झाल